जादुई हरे बैंगन का पेड़। सुमित्रा सुबह उठती है और अपने आंगन में देखती है, हे भगवान, इतना बड़ा बैंगन का पेड़ और इतने सारे बैंगन। सुमित्रा को अपनी आंखों पर भरोसा नहीं हो रहा था। वो पेड़ के पास जाती है और उसे चारों ओर से हाथ लगाकर देखने लगती है। इतने बड़े बड़े और सुंदर हरे बैंगन, लेकिन ये कैसे हुआ? सुमित्रा के घर में जो बैंगन का पेड़ कल तक मात्र एक फुट का था, वो रातों रात दस फुट का पेड़ बन गया था और वो पेड़ हरे बैंगनों से भरा पड़ा था। सुमित्रा उस बैंगन के पेड़ को देख रही थी। इतने में उसकी बेटी तानिया भी उठकर बाहर आ जाती है और बैंगन के पेड़ को देखकर हैरान हो जाती है। अरे, इतना बड़ा बैंगन का पेड़ ये कहाँ से आया? क्या आपने इसे यहाँ लगाया है? अरे, मैं तो खुद इसे यहाँ देखकर हैरान हूँ। लेकिन माँ, हम इतने बैंगनों का क्या करेंगे? सुमित्रा पेड़ से बैंगन उतारने लगती है। दोनों मिलकर ढेर सारे बैंगन तोड़ लेते हैं। ऐसा करते हैं, ये सारे बैंगन आसपास के घरों में बांट देते हैं। इतने बैंगन हम दोनों कैसे खा सकते हैं? तानिया और सुमित्रा सारे बैंगन लोगों को बांट देते हैं और कुछ सब्जी अपने लिए बनाकर खा लेते हैं। माँ, इस बैंगन की सब्जी तो बहुत ही स्वादिष्ट है। हाँ हाँ, सच में ये बैंगन तो बहुत ही स्वादिष्ट है। ऐसे बैंगन मैंने आज से पहले कभी नहीं खाए। बाकी लोगों को भी बैंगन बहुत पसंद आते हैं। अगली सुबह तानिया सुबह सुबह उठकर बाहर जाती है। वो बैंगन के पेड़ को देखकर चिल्लाती हुई घर के अंदर भागती है। माँ, माँ देखो, माँ देखो वो बैंगन का पेड़, जल्दी चलो माँ। सुमित्रा डरकर तानिया की आवाज से उठती है। क्या हुआ? अरे बताओ तो क्या हुआ? तानिया अपनी माँ को खींचकर बाहर ले जाती है। सुमित्रा जैसे ही बैंगन के पेड़ को देखती है, उसे कुछ समझ नहीं आता। अरे ये क्या, कल ही तो सारे बैंगन तोड़े थे और आज फिर पूरा पेड़ हरे हरे बैंगनों से भरा पड़ा है। माँ, क्या आज फिर सारे बैंगन लोगों के घरों में बांटने हैं? नहीं, अब हम ये बैंगन बेचा करेंगे। फिर क्या था, दोनों माँ बेटी सारे बैंगन तोड़ते हैं और अपने घर के बाहर एक ठेली पर रखकर उन्हें बेचने लगते हैं। लोग जैसे ही उन हरे बैंगनों को देखते हैं तो उनसे रुका नहीं जाता।
अरे सुमित्रा बहन, जो बैंगन आपने कल हमें दिए थे, ये वही बैंगन है ना? कल वाले हरे बैंगन तो बहुत ही स्वादिष्ट थे, सबने खुश होकर खाए। हाँ हाँ बहन, वही है। आज हम तीस रुपए किलो के हिसाब से बेच रहे हैं। अच्छा तो ऐसा करो, फिर एक किलो मेरे लिए भी डाल दो। सुमित्रा उस औरत को बैंगन दे देती है। उसके बाद लोग एक एक करके वहाँ आने लगते हैं और दोपहर तक सारे ही बैंगन बिक जाते हैं। आज सुमित्रा ने अच्छी कमाई कर ली थी। अब ऐसे ही हर सुबह बैंगन का पेड़ बैंगनों से भरा होता था और सुमित्रा और तानिया हर रोज ताजे बैंगन तोड़कर सुबह उन्हें बेच देते थे। ऐसे ही दिन बीतते गए तो सुमित्रा बैंगन बेच बेच कर अमीर हो जाती है। सुमित्रा अपने छोटे से घर की जगह एक बड़ा सा घर बनवा लेती है और अब अपने गांव में वो सबसे अमीर थी। हर कोई उसे सुमित्रा जादुई बैंगन वाली के नाम से जानता था। एक दिन सुमित्रा बैठी हुई थी, तभी तानिया अपनी माँ से बोलती है, माँ, आखिर हमारे घर ये जादुई बैंगन आया कहाँ से? हर रोज बैंगन तोड़ने पर भी अगले दिन उतने ही बैंगन कहाँ से आ जाते हैं? ये तो मुझे नहीं पता और ना ही मैंने इसके बारे में ज्यादा सोचा, लेकिन ये जादुई बैंगन की कुछ तो कहानी जरूर होगी। लेकिन कुछ भी हो, आज इसी की वजह से हम गांव में सबसे अमीर बने हैं। तुम्हारे पिताजी आज जिंदा होते तो वो भी कितना खुश होते। हम मिलजुल कर तुम्हारी शादी करते। शादी की बात बोलते ही सुमित्रा को कुछ याद आता है। उन दिनों घर की हालत बहुत खराब थी और उसकी बेटी तानिया के लिए कोई रिश्ता नहीं मिल रहा था। सुमित्रा बहुत सारे पंडितों के पास जाती है और बहुत सारी पूजा और उपाय भी करती है, लेकिन कोई फायदा नहीं होता। जो भी रिश्ता आता वो सुमित्रा के गरीब घर को देखकर मना कर देते थे। एक दिन सुमित्रा पूजा करने मंदिर जा रही थी, तभी रास्ते में उसे एक छोटा सा बैंगन का पौधा दिखता है जिस पर तीन बैंगन लगे थे। मंदिर से आते समय इस पौधे को घर ले जाऊंगी और बैंगन का भरता बना लूंगी और पौधा घर के आंगन में लगा दूंगी। हाँ, पहले मंदिर से आती हूँ। पूरे रास्ते में भी उसके दिमाग में एक ही बात आ रही थी कि तब तक कहीं कोई और उन बैंगनों को न तोड़ ले। इतनी देर में सुमित्रा मंदिर पहुंच जाती है। मंदिर के सामने एक साधु बैठे हुए थे। सुमित्रा उनको प्रणाम करती है। बाबा, मेरी बेटी का रिश्ता कहीं नहीं हो रहा, मैं बहुत परेशान हूँ। आप कोई उपाय बताएं जिससे इसी साल मेरी बेटी का रिश्ता हो जाए।
ये लो जल, इसे अपने हाथ में लेकर पूरे मन से भगवान को याद करो और अपने मन की बात उनको बोलो। देखना, अगली पूर्णिमा तक भगवान तुम्हारी मनोकामना अवश्य पूरी करेंगे। सुमित्रा सच्चे मन से भगवान को याद करती है, लेकिन अभी भी उसके मन में बैंगन की ही बात चल रही थी। कोई वहां से बैंगन न ले जाए, काश ये बैंगन का पौधा मेरे घर में होता। भगवान तुम्हारी मनोकामना पूरी करे। सुमित्रा बाबा को प्रणाम करती है और अपने घर आ जाती है। सुमित्रा उस पौधे को अपने घर ले आती है और उसमें से बैंगन तोड़कर उसका भरता बनाती है और बैंगन का पेड़ अपने आंगन में लगा देती है। <laughs> अच्छा, तो आपने उस दिन भगवान से मेरी शादी की नहीं बल्कि बैंगन को मांगा था। आप भी ना माँ। <laughs> ऐसे ही वो दोनों हंसने लगते हैं। कोई बात नहीं, लेकिन अब कल तो तुम्हें लड़के वाले देखने आ रहे हैं। उन्होंने खुद तुम्हारे लिए रिश्ता भेजा है। अब तो हर कोई हमसे रिश्ता जोड़ना चाहता है। अगले दिन लड़के वाले सुमित्रा के घर आते हैं और रिश्ता पक्का होता है और कुछ ही दिनों में बड़े धूमधाम से तानिया की भी शादी हो जाती है। अब सुमित्रा अपनी जिम्मेदारी से फ्री हो गई थी। एक दिन सुमित्रा बैंगन के पेड़ के पास खड़ी थी और सोचने लगी, काश उस दिन मैंने बैंगन की जगह सोने के बारे में सोचा होता तो आज मैं और भी कहीं ज्यादा अमीर होती। उसके बाद सुमित्रा अपने बड़े से घर के अंदर चली जाती है। अगले दिन जब सुमित्रा उठकर बैंगन को देखती है तो वहां उस बड़े से जादुई बैंगन की जगह बैंगन का छोटा सा पौधा था जो सुमित्रा ने लगाया था। ये देखकर वो बहुत दुखी होती है और उसे समझ आ गया था कि ये उसके ज्यादा लालच करने का नतीजा है।
डॉक्टर, अगर ये प्रयोग सफल हो जाए तो हम कितने प्रसिद्ध हो जाएंगे। हम पहले होंगे जो किसी पदार्थ की मदद से समय और ऊर्जा को नियंत्रित कर पाएंगे।
रिशु, ये मेरे सालों की मेहनत है। मैंने कितने प्रयास किए हैं, कितनी असफलताएं देखी, तब जाकर आज ये मुमकिन हो पा रहा है।
डॉक्टर फ्रैंक और रिशु अपनी प्रयोगशाला में एक शीशे के बॉक्स के सामने खड़े थे। उस बॉक्स में लाल रंग के चार पत्थर घूम रहे थे। इनमें जादुई शक्ति थी। पीछे एक खिड़की थी, वहां से तीन लोग डॉक्टर फ्रैंक की प्रयोगशाला में झांक रहे थे। वो असल में कालिया चोर और उसके साथी थे।
देख रहे हो चंगू मंगू, डॉक्टर फ्रैंक फिर कोई कीमती पदार्थ बना रहा है। इस साल तो कोई बड़ी चीज हाथ नहीं लगी है। ये साल का पहला जैकपॉट होगा। बॉस, क्या हम इस बार डॉक्टर फ्रैंक के यहाँ चोरी करने वाले हैं? इनके लैब की सुरक्षा तो बहुत टाइट होती है बॉस।
हाँ हाँ बॉस, हाँ, हम उसे पार करके कैसे चोरी करेंगे?
अरे चुप करो मूर्खों, कभी तो अच्छा बोला करो। हम नहीं पकड़े जाएँगे। इस बार मैं पूरी प्लानिंग के साथ चोरी करूँगा। चलो मैं बताता हूँ। कालिया और चंगू मंगू वहाँ से चले जाते हैं। इधर रिशु एक बेंच पर बैठा होता है। डॉक्टर फ्रैंक सामने खड़े होकर उसे कुछ बता रहे थे।
हमने जो पत्थर पर अभी एक्सपेरिमेंट किया है, सब कुछ सही जाने पर वो हीरे से भी कीमती बन जाएगा। उसे सही तरीके से इस्तेमाल करने पर समाज का कल्याण हो पाएगा।
लेकिन आखिर हम इसे इस्तेमाल कैसे कर पाएँगे डॉक्टर फ्रैंक? और क्या वो सच में हीरे बन जाएँगे?
हीरे तो नहीं, पर उनसे ज्यादा उपयोगी और कीमती होंगे। सोचो, हम उनसे भविष्य में आने वाले संकट को पहचान सकेंगे, उस हिसाब से खुद को तैयार कर पाएँगे। उसे इस्तेमाल करने का फॉर्मूला सिर्फ मेरे पास होगा।
डॉक्टर फ्रैंक बाहर जाकर उन चार पत्थरों को शीशे के बॉक्स से निकालते हैं, फिर उन्हें हाथ में लेते हैं, आँखें बंद करते हैं। रिशु आश्चर्य से देख रहा होता है। तभी सामने एक टीवी सा बन जाता है जिसमें उनको भविष्य दिख रहा होता है। अभी वो धुंधला होता है और कुछ ठीक से दिख नहीं रहा होता। उसमें कालिया और चंगू मंगू दिख रहे होते हैं।
अभी कुछ ठीक से नहीं दिख रहा। कल जब प्रोसेस पूरा हो जाएगा तब सही हो जाएगा सब कुछ। लेकिन ये क्या, इसमें तो कालिया चोर दिख रहा है। मतलब भविष्य में इस लैब में कालिया चोर घुसने वाला है। लगता है वो चोरी करने का प्लान बना रहा है।
हाँ रिशु, पत्थर ने पहले से ही संकट का अनुमान लगा लिया है। आज रात हमें विशेष ख्याल रखना होगा।
डॉक्टर फ्रैंक, क्या मैं इंस्पेक्टर मिनी को बुला लूं?
हाँ हाँ, उन्हें बता दो कि कालिया चोर आज रात चोरी करने वाला है, पर तुम अभी उन्हें जादुई पत्थर के बारे में मत बताना।
रिशु पुलिस स्टेशन पहुंचता है। वहाँ इंस्पेक्टर मिनी होती है। वो काफी खूबसूरत होती है। रिशु उन्हें बहुत पसंद करता था। मिनी को देखते ही उसकी आंखों में चमक आ जाती है। वो अपने बालों को ठीक करते हुए अंदर जाता है।
इंस्पेक्टर मिनी, मुझे पता चला है कि आज रात कालिया और उसका गैंग हमारे लेबोरेटरी में चोरी करने वाले हैं।
ऐसी बात है, आपको ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिली?
बस मुझे पता है।
देखिए, आप जब तक हमें सारी बात नहीं बताएंगे, पुलिस आपकी मदद कैसे करेगी? आप डरिए मत, आपकी लेबोरेटरी में कोई कीमती चीज है क्या?
आप प्लीज मेरी बात पर भरोसा कीजिए और हमारे लैब में सिक्योरिटी लगा दीजिए।
अच्छा ठीक है, मैं दो पुलिस अफसर आपके साथ भेजती हूँ।
आप भी चलती तो अच्छा रहता। हमारे लैब में बहुत कीमती सामान है, चोरी होने पर हमारी सालों की मेहनत बर्बाद हो जाएगी।
माफ कीजिएगा, मुझे कहीं और इंस्पेक्शन के लिए जाना है, पर आप चिंता मत करिए, कुछ भी जरूरत होने पर मुझे कॉल करिएगा, मैं इंस्पेक्शन खत्म करके वहां पहुंच जाऊंगी। रिशु दो पुलिस अफसरों के साथ लेबोरेटरी पहुंचता है। कालिया और चंगू मंगू उन पे नजर रखे हुए थे। उन्होंने पूरा प्लान बना लिया था। लेबोरेटरी में जूस देने वाले को उन्होंने किडनैप कर लिया था और मंगू भेस बदलकर जूस देने वाला बन गया था।
ये पुलिस वालों को क्यों ले आए हैं? ओहो, लगता है इनको भनक लग गई है, पर कोई बात नहीं, कालिया ने जो ठान लिया उससे वो पीछे नहीं हटता। मंगू, तुमने जूस में नींद की गोली मिला दी है ना?
जी बॉस, सब कुछ तैयार है। ठीक है, जैसे ही आठ बजेंगे डॉक्टर फ्रैंक जूस पीने के लिए कॉल करेंगे। फिर तुम कह देना कि पुराना जूस वाला आज छुट्टी पर है। फिर लैब में सबको ये जूस पिला देना। जैसे ही सब बेहोश होंगे, मैं और चंगू आकर चोरी को अंजाम देंगे।
ठीक है बॉस।
डॉक्टर फ्रैंक, रिशु और दो पुलिस वाले लैब में बैठे होते हैं। आठ बजते हैं। डॉक्टर फ्रैंक जूस वाले को कॉल करते हैं। मंगू जूस वाले का भेस बदलकर लैब में जाता है और वो सबको जूस पिला देता है। सब बेहोश हो जाते हैं। चंगू और कालिया जाकर वो जादुई पत्थर निकाल लेते हैं। तीनों लैब से बाहर भाग ही रहे होते हैं कि सामने से इंस्पेक्टर मिनी आ जाती है। रुक जाओ कालिया, तुम पुलिस से नहीं भाग पाओगे। कालिया गैंग जल्दी से गाड़ी में बैठते हैं और वहां से भाग जाते हैं। मिनी गाड़ी से उनका पीछा करती है। वो और पुलिस वालों को बुलाती है। कालिया और चंगू मंगू को पता चलता है कि वो भाग नहीं पाएंगे। वे लोग पास के ही एक गोदाम में छिप जाते हैं।
बॉस, अब हम क्या करेंगे? उन्हें पहले से पता था कि हम चोरी करने वाले हैं। अरे, सबसे पहले इन पत्थरों को छिपाना होगा ताकि हम मासूम साबित हो सकें।
वो गोदाम टमाटर का होता है। वो एक बोरी में से चार टमाटर निकालता है और चारों पत्थरों को उनमें डाल देता है। फिर बोरी में भरकर उनको रख देता है। तभी इंस्पेक्टर मिनी और उसके साथी वहां पर पहुंच जाते हैं। वो कालिया और चंगू मंगू को पकड़कर लैब में ले जाते हैं। वहां पे वो देखते हैं कि सब लोग बेहोश पड़े थे, तो वो उन लोगों को होश में लाते हैं।
हे भगवान, मेरे जादुई पत्थर! मैडम, इन्होंने मेरे जादुई पत्थर चुराए हैं। प्लीज उन्हें खोज निकालें, वो मेरी सालों की मेहनत का परिणाम है।
देखिए, आप चिंता मत कीजिए, मैं कुछ ना कुछ करती हूँ। इंस्पेक्टर मिनी कालिया और उसकी गैंग से पूछताछ करती है। वो तो कुछ बता नहीं रहे होते, पर डंडे खाने के डर से वो सब कुछ कबूल करते हैं कि उन्होंने जादुई पत्थर के साथ क्या किया। हमें जल्द से जल्द उस गोदाम में जाना होगा। अगर बोरी शहर में बिकने को निकल गई तो उन्हें ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाएगा। सभी लोग गोदाम पहुंचते हैं, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। आधी बोरियां गोदाम से निकल चुकी थी, बाकी बोरियों में खोजना वो लोग शुरू करते हैं। कुछ ही देर बाद शहर में ये ऐलान करवा दिया जाता है कि हीरे वाले टमाटर जिसे भी मिले वो जल्द से जल्द पुलिस को इन्फॉर्म करे। शहर में सनसनी मच जाती है और सभी लोग टमाटर खरीदने लगते हैं। गोदाम में सभी बोरियां चेक करने पर भी उन्हें कुछ नहीं मिलता। डॉक्टर फ्रैंक सर पर हाथ रखकर बहुत परेशान बैठे होते हैं। तभी एक छोटी सी बच्ची आकर उनके कंधे पर हाथ रखती है और चार टमाटर उनके हाथों में दे देती है।
ये क्या है बेटा?
अंकल, ये आपके हीरे वाले टमाटर हैं। आज मेरी माँ ने बाजार से टमाटर लाए थे, मैं उन्हें खाने वाली थी, तभी मैंने न्यूज़ में देखा और इनके बारे में सुना। मैंने घर पर टमाटर चेक किया तो उसमें मुझे ये मिले।
तुम तो सच में भगवान का रूप हो बेटा। अगर ये गलत हाथों में लग जाते तो अनर्थ हो जाता। Thank you so much.
बेटा, तुम्हारा नाम क्या है? तुम तो इनाम की हकदार हो। कितनी ईमानदारी से तुमने इन्हें लौटा दिया। सच में बच्चे भगवान का रूप होते हैं।
मेरा नाम रितु है। मेरी माँ ने हमेशा मुझे ईमानदारी ही सिखाई है, मैडम।
फिर सब रितु की तारीफ करते हैं। डॉक्टर फ्रैंक और रिशु बहुत खुश होते हैं कि उन्हें जादुई पत्थर वापस मिल गए। कालिया और चंगू मंगू फिर से जेल की हवा खाते हैं।